Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी पाठ्य पुस्तक की जो छठी पाठ है, वो है ऊ की मात्रा। तो बच्चों, अभी हम पढ़ेंगे हमारी इस पाठ को, वो है ऊ की मात्रा। तो बच्चों, यहाँ पर आपको चित्र में क्या क्या नजर आ रहा है? हाँ, आपको यहाँ पे गुलाब का फूल, एक मुर्गा, कछुआ, सुराही सब नजर आ रहा है। इन सब में से एक कॉमन सा चीज है, क्या है? वो है ऊ की मात्रा। इन सब शब्दों को एक संपूर्ण, एक शुद्ध शब्द बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमको ऊ की मात्रा लगाने पर ही वहाँ पर एक शुद्ध शब्द बन जाएगा। तो बच्चों, आगे हम इसी वाक्यों के बारे में वीडियो की सहायता से पढ़ लेते हैं। वो है हमारी ऊ की मात्रा, लेसन नंबर सिक्स, ऊ की मात्रा। पहला शब्द है बच्चों गुलाब। गुलाब मीन्स रोज। कछुआ, कछुआ मीन्स टॉर्टॉइज। मुर्गा, मुर्गा मीन्स कॉक। सुराही, सुराही का मतलब है गोगलेट। अब ये आगे का शब्द है जो ऊ की मात्रा वाले हैं, वो है चूहिया। चूहिया मीन्स माउस। गुड़िया, गुड़िया मीन्स डॉल। बुढ़िया, बुढ़िया का मतलब है old lady. Kurta means shirt. जुराब मीन्स सॉक्स। बटुआ, बटुआ का मतलब है पर्स। सुपारी, सुपारी का मतलब है बिटल नट, अडिके करके जो कन्नड़ा में बोलते हैं ना, वही है। पुजारी, पुजारी मीन्स प्राइस्ट। बगुला मीन्स हेरोन, एक क्रेन का जैसे एक बर्ड है। कुटिया मीन्स शेक। तो बच्चों, आगे हम देखते हैं। अभी आपने तो कुछ ऊ की मात्रा से शुरू होने वाले कुछ शब्दों को देख लिया है, तो अभी आपको उसका मतलब भी समझ में आ गया। तो आगे हम देखते हैं ऊ की मात्रा से शुरू होने वाले कुछ शब्दों की सहायता से एक छोटी सी एक कविता है, दो लड़कियों के बारे में और उनकी एक छोटी सी गुड़िया के बारे में कविता है। उस कविता को एक बार हम पढ़ लेते हैं। कविता का शीर्ष ऐसा है, गुड़िया नाच उठी। क्या है? गुड़िया नाच उठी। गुड़िया मीन्स डॉल, नाचना मीन्स डांस करना करके।
अभी हम पढ़ते हैं, पहला लाइन है हमारा, सुबह हुई। सुबह हुई, सुबह मीन्स मॉर्निंग, मॉर्निंग हो गया, सवेरे हो गया करके। कुसुम उठी, कुसुम एक लड़की का नाम है। कौन उठी? सुबह होते कौन उठी? कुसुम उठी। वह गुड़िया लाई, वह क्या लेकर आई? वह गुड़िया लेकर आई। सुमन भी आ गई। कुसुम नामक एक लड़की ने क्या किया? गुड़िया लेकर आई। तब वहां पर और एक कौन लड़की आई? उस लड़की का नाम क्या था? सुमन। तो अभी आगे देखते हैं। तो वह गुलाबी कुर्ता, गुलाबी मीन्स पिंक कलर, गुलाबी मीन्स पिंक कलर की कुर्ता, कुर्ता मीन्स टॉप। जामुनी सलवार, जामुनी सलवार, जामुनी मीन्स क्या है ना बच्चों, जामुन का फल होता है। आपने देखा होगा जो नेरले हन्नु करके आप जो कन्नड़ा में बोलते हैं उसी को हम जामुन करके हिंदी में कहते हैं। जामुन उसका रंग कैसा रहता है, जो पर्पल कलर का रहता है ना, तो उसी को हम कहते हैं जामुनी सलवार। जामुनी सलवार करके क्यों बोला कि जो गुड़िया ने जो कपड़ा पहनी है वो है गुलाबी कुर्ता, मतलब पिंक कलर का टॉप है, सलवार जो चूड़ीदार पहनी है उसने, तो उसमें पिंक कलर की कुर्ता है। उसके बाद में जामुनी सलवार, जामुनी मीन्स पर्पल कलर की पैंट या सलवार पैंट है। और सुनहरी चुनहरी लाई, सुनहरी, सुनहरी मतलब गोल्डन, सुनहरी मतलब गोल्डन कलर की चुनरी, चुनरी का मतलब है स्कार्फ या दुपट्टा करके आप बोल सकते हो। तो अभी पता चल गया तो गुड़िया ने कैसे कपड़े पहनी हुई थी या गुड़िया का कपड़ा कैसा था। उसका कपड़ा गुलाबी कुर्ता, जामुनी सलवार और सुनहरी चुनरी, मतलब पिंक कलर का टॉप और पर्पल कलर का उसका पैंट था और सुनहरी, सुनहरी मीन्स गोल्डन कलर का उसका दुपट्टा स्कार्फ था। तो आगे देखते हैं, झुमका पहनाया, उस गुड़िया को क्या किया? झुमका, झुमका मीन्स इयररिंग्स, झुमका पहनाया। गुड़िया टुमक टुमक कर नाची। गुड़िया कैसी नाची? कपड़ा पहनकर और झुमका सब लगाकर टुमक टुमक कर गुड़िया नाच उठी। तो आपको यहाँ पे पता चल गया ना, इन सब इन सब जो वाक्य है इन्होंने जो बनाया है इस कविता में, हर जगह पे आपको क्या नजर आता है बच्चों? ऊ की मात्रा देखने को मिलती है। तो बच्चों अभी हम नीचे देखते हैं, एक बार शब्दार्थ को देखते हैं। उसके पहले दोबारा एक बार मैं इस कविता को पढ़ने वाली हूँ, आप एक बार मेरे साथ साथ पढ़ लीजिए। सुबह हुई कुसुम उठी, वह गुड़िया लाई, सुमन भी आ गई। वह गुलाबी कुर्ता, जामुनी सलवार और सुनहरी चुनहरी लाई। झुमका पहनाया, गुड़िया टुमक टुमक कर नाची। तो बच्चों, जैसे मैं पढ़ रही थी, आपको भी मेरे साथ साथ में ज़ोर ज़ोर से पढ़ना भी है। तो आगे देखते हैं बच्चों, शब्दार्थ देखते हैं। सुबह सुबह मीन्स मॉर्निंग। गुलाबी गुलाबी का मीन्स है पिंक पिंक कलर, पिंक रंग, ठीक है। जामुनी मतलब पर्पल। सुनहरी सुनहरी का मतलब गोल्डन, ये सब रंगों का नाम है, ठीक है। चुनहरी चुनहरी का मतलब है स्कार्फ। झुमका झुमका का मतलब है इयर रिंग्स, जो खान में हम लड़कियाँ जो पहनते हैं ना, तो उसको क्या बोलते हैं हम, झुमका या भालिया करके कहते हैं। तो इयर रिंग्स इंग्लिश में हम कहते हैं इयर रिंग्स करके हम कहते हैं। तो बच्चों, इस कविता को एक बार हम वीडियो के सहायता से देख लें, ठीक है।
गुड़िया नाच उठी। सुबह हुई। कुसुम उठी। वह गुड़िया लाई। सुमन भी आ गई। वह गुलाबी कुर्ता, जामुनी सलवार और सुनहरी चुनरी लाई। झुमका पहनाया। गुड़िया ठुमक ठुमक कर नाची।
तो बच्चों, आपने देख लिया ना इस कविता को एक बार। तो हम आगे देखते हैं हमारी अभ्यास कार्य की तरफ। तो देखिए, मैं कुछ अभ्यास कार्य सिर्फ किया हूँ, बाकी का अभ्यास कार्य आप खुद कर सकते हो, क्योंकि ये आप आपको अभी आदत हो चुका है, आप आराम से इन सब का उत्तर आप अपने टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है, ठीक है। तो पहला है हमारा अभ्यास कार्य, वो है पढ़ो, समझो और जोड़कर लिखो। यहाँ पर क्या किया है, अक्षर और उनकी जो मात्रा है उसको अलग करके लिखे हैं। तो आपको क्या करना है, उसको जोड़कर आपको लिखना है। यहाँ पर अनुच्छेद रूप में दिए हैं तो आपको उसको जोड़कर लिखना है। जैसे कि पहला वाला है स प्लस उ की मात्रा, देखिए आप वहां पर देख सकते हैं क्या है वो, उ की मात्रा प्लस ख, तो सुख, स पे उ की मात्रा लगता है, क्या बनता है, स पे उ की मात्रा लगने से क्या हो गया, सु, सु पर ख, ख पे क्या होगा, सुख बन जाता है। उसी तरह है दुख, मुख, चुन, वो आगे क्या है देखो बच्चों, प प्लस श प्लस उ की मात्रा। तो देखिए श के बाद में उ की मात्रा आया है, तो ये उ की मात्रा कहाँ पे लगाना है हमको, श के नीचे लगाना है। तो ये बन गया पशु, बाद में बन गया तरु, रात, उसके बाद में धनुष। तो आपको पता चल गया ना बच्चों, यहाँ पर कैसे, किस तरह से ऊ की मात्रा लगानी है करके बोल के हमेशा खड़ी पाई, खड़ी का खड़ी खड़ी पाई का मतलब है जो हिंदी लेटर्स लिखते वक्त उसमें एक स्ट्राइट लाइन की तरफ आता है, हमेशा मात्रा है उसके नीचे ही लगानी चाहिए हमको, ठीक है। तो खड़ी पाई मतलब च, अभी जैसे कि आप फर्स्ट लेटर देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि स है, स की जो खड़ी पाई जो लाइन है उसकी लाइन के नीचे ही ऊ की मात्रा लगाया हुआ है। तो आपको देखते ही पता चलता है कि कहाँ पर ऊ की मात्रा हमको लगानी है। तो उसी तरह हम नेक्स्ट में चलते हैं बच्चों, ऊ की जगह पर ऊ की मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊ शब्द, जैसे कि एक शब्द है, उस शब्द में ऊ की मात्रा जहाँ पर आता है वहां पर उन्होंने क्या किया है, ऊ स्वर को दिया है। तो उन आपको क्या करना है, वो ऊ स्वर के बदले में आपको करना है कि ऊ की मात्रा को लगानी है। क्या करनी है बच्चों, ऊ की मात्रा को लगानी है। जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊ दिया है, तो आपको क्या करना है, इस ऊ को हटाकर आपको यहाँ पर क्या बनानी है, ऊ की मात्रा लगानी। जैसे कि स उ म न करके है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सुमन लिखना है। तो आपको क्या करना है, ये ऊ की जो स्वर है, ऊ स्वर है, ऊ स्वर को हटाकर आपको ऊ की मात्रा लगानी है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे ऊपर बोल रही थी बच्चों, जो खड़ी पाई, खड़ी पाई मतलब ये देखिए स के नीचे ही ऊ की मात्रा आया है, द के नीचे ऊ की मात्रा आया है, म म अक्षर के साथ में एक जो स्ट्राइट लाइन जैसे नजर आता है ना, उसके नीचे ही आपको हमेशा मात्राएं लगानी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे है नेक्स्ट अक्षर है ब ट उ आ, तो बटुआ, तो ये क्या बन गया, बटुआ। ट के बाद में ऊ की मात्रा आया हुआ है, तो आपको क्या करना है, ऊ की मात्रा को ट अक्षर के नीचे देना है। तो ऊ ऊ स्वर को हटाकर आपको क्या करना है, ऊ की मात्रा को आपको लगानी है। तो आपको पता चल गया ना बच्चों यहाँ पर कैसे लिखते हैं करके। उसी तरह नेक्स्ट वन है मधुर, बाद में है दुकान, बगुला, बगुला मीन्स जो क्रेन है उसको हम बोलते हैं बगुला कहते हैं। उसके बाद में है यमुना, एक नदी का नाम है यमुना। तो बच्चों आपको पता चल गया ना यहाँ पर कैसे लिखते हैं करके।
तो उ की मात्रा को किस तरह से उपयोग करते करके पता चल गया ना? तो आपको ये अभ्यास कार्य को खुद करना है। तो अभी हम नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट हमारा अभ्यास कार्य है, चित्रों को देखो और ऊ की मात्रा लगाकर शब्द पूरा करो। यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी अक्षर के नीचे ऊ की मात्रा नहीं लगाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सही जगह पर आपको क्या करना है, ऊ की मात्रा लगानी है। मैं आपका इसका उत्तर भी आपको मैं पीपीटी में भेज दूंगी, नोट्स के सहायता से भेज दूंगी, फिर भी आप इसको करने का कोशिश कीजिए। जैसे कि ग ल आ की मात्रा ब, तो क्या बन गया, गलाब बन गया। तो ये चित्र क्या है, इस चित्र में क्या है, एक रोज है। रोज को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, गुलाब कहते हैं। तो गु गु बोलते वक्त घ के नीचे, ग अक्षर के नीचे हमको क्या करना है, उ की मात्रा लगाना है। तो बच्चों ये क्या बन गया आपको, अभी हम अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको यहाँ पर करना है कि उ की मात्रा कहाँ पे लगानी है। देखिए मैं लिखने का कोशिश करूंगी पर ये शायद बड़ा हो जाएगा, आ, बड़ा हो गया तो कोई बात नहीं। आप यहाँ पर ग के नीचे उ की मात्रा को लगानी है, सुंदर से लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों गुड़िया। जैसे कि घ ग अक्षर के नीचे आपको क्या करना है, उ की मात्रा को लगानी है। जैसे कि यहाँ पे ग है तो ग अक्षर के नीचे आपको उ की मात्रा लगानी है। उसी तरह है मुर्गा, कुटिया, चूहिया, साबुन। साबुन में ब अक्षर के नीचे, ब अक्षर के नीचे आपको क्या करना है, उ की मात्रा लगानी है। तो आपको पता चल गया ना बच्चों, इस अभ्यास कार्य को भी आप अपनी क्लास वर्क्स में, I mean text book में कर लीजिए। नेक्स्ट है बच्चों आपका चित्रों को सही मिलन कीजिए। क्या करना है, सही मिलन करना है आपको। तो अभी हम करते हैं बच्चों, यहाँ पर क्या दिए है कि एक लड़का चढ़ रहा है, यहाँ पे कुछ चित्र दिए हैं, उस चित्र को आपको क्या करना है, उन नामों से मिलाना है। जैसे कि यहाँ पे एक लड़का चढ़ रहा है तो हमें क्या करना है, इस चित्र को किसके साथ मिलाना है, चढ़ना, उसके साथ मिलाना है। उसी तरह एक लड़की यहाँ पर क्या कर रही है, गाना सुन रही है। देखिए कान में कुछ हेडफोन्स लगा के सुन रही है ना, तो क्या है ये, सुनना, ये क्या है, सुनना। तो नेक्स्ट क्या है बच्चों, एक लड़की यहाँ पर क्या करी, उतर रही है ना, उतर रही, सीढ़ी से नीचे उतर रही है, तो ये चित्र कहाँ पर जाएगा, उतरना पे चला जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर क्या है, एक पंछी उड़ रहा है, तो क्या है, उड़ना, ये क्या है, उड़ना, तो ये चित्र जाके उड़ना पे मैच करना है। उसके बाद में है बच्चों क्या है, ये लड़की गा रही है, कुछ गाना गा रही है, तो हमें क्या करना है, इसको गाना पे मैच करना है।
उसके बाद में है यहाँ पे कौन, ये कोई सो के उठ रहा है तो हम क्या बोलते हैं? उठना। क्या बोलते हैं इसे? उठना कहते हैं। तो हमें क्या करना है, इसके साथ वो मैच करना है। तो अभी आपको पता चल गया ना ये चित्र को देखकर कैसे हमको मैच करना है करके बच्चों। तो इसे अभ्यास कार्य को आप अपनी टेक्स्ट बुक में कंप्लीट कीजिए। तो आगे यहाँ पे समान तुक वाले शब्द बनाओ, एक ही जैसे राइमिंग वर्ड्स, जैसे कि सुन, बुन, चुन, धुन, मतलब फर्स्ट लेटर सेम है। देखिए ऊ की मात्रा लगा हुआ है तो उसका नेक्स्ट लेटर क्या है, सॉरी फर्स्ट लेटर अक्षर चेंज हुआ है, मात्रा एक ही जैसा है। तो सुन, सुन का न को आपको इधर डालना है, बुन, चुन, धुन, मतलब न न न करके सेम जगह पे डाल के उसका एक राइमिंग वर्ड्स बनाना है, एक तुक वाले शब्द बनाना है। जैसे कि कुला, बुला, दुला, सुला, ऐसे आपको राइमिंग वर्ड्स तुक वाले शब्द आपको बनाने हैं। तो ये भी बहुत आसान अभ्यास कार्य है, मैं सोचती हूँ कि आप खुद कर सकते हो, है ना। ठीक है, तो जैसे कि चूहिया का बुढ़िया, पुलिया या पुलिया, खुटिया करके आपको बनाना है। उसके बाद में जुक, रुक, हुक, चुक करके क क अक्षर को आपको यहाँ पर मिलाना है। नेक्स्ट लास्ट एक क्रियाकलाप है बच्चों, एक एक्टिविटी दिए है, जैसे कि कछुए में रुई के छोटे छोटे टुकड़ों को पानी में, पानी के रंग में भिगोकर उसकी चाप लगाओ। मतलब आपको उसको क्या करना है, इंप्रेशन डालना है बस। In the picture of turtle soak the small piece of cotton in water, colour and mark it. मतलब क्या करना है आपको, कॉटन से छोटा छोटा कलर को डिप करके कॉटन में गीला करके उसको आपको जगह जगह पे थोड़ा बहुत चिपका के उसको रंग भरना है। तो आपको क्या करना है बच्चों, पता चल गया ना, ये यहाँ पे एक छोटा सा एक एक्टिविटी है। कछुए में रुई के छोटे छोटे टुकड़ों को पानी में रंग से भिगोकर उसकी चाप लगाओ, मतलब जस्ट इम्प्रेशन डालना है। कॉटन को वेट करना है, अलग अलग कलर यूज़ कर सकते हो या एक ही कलर में कर सकते हो। उसको क्या करना है, कॉटन में इम्प्रेशन, छोटा छोटा सा इम्प्रेशन उसके ऊपर टैपिंग करना है। टैपिंग करके उसको आप कॉटन से कलर करना है। तो बच्चों आशा करती हूँ आज की वो की मात्रा वाले पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। फिर से एक, एक बार दोबारा इस वीडियो को देख लीजिए और इस अभ्यास कार्य को खुद करने का कोशिश कीजिए। मैं जैसे कि वीडियो में एक बार मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, फिर भी विदाउट एक्सप्लेनेशन आप उसका इतना इस्तेमाल करने का भी ज़रूरत नहीं है। आपको जैसे कि हेडिंग पढ़ना है, हेडिंग को समझना है और कुछ इसीलिए मैं जानबूझकर कुछ अभ्यास कार्य मैंने खुद नहीं दिया है, खुद मैंने नहीं किया है, आप खुद कीजिए। मैंने एक्सप्लेन किया है ऊपर, क्वेश्चन का हेडिंग पढ़ी हूँ, उसके बाद मैं उसको कैसे करना है करके भी मैंने बता दिया है आपको। आप उसको अच्छे से सुन लीजिए किस तरह से इस अभ्यास कार्य को कंप्लीट करना है करके। नोट्स की बिना सहायता की वजह से आप खुद कर सकते हो, इन सब अभ्यास कार्य को खुद करने का कोशिश कीजिए। तो आशा करती हूँ बच्चों आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। दोबारा एक बार इस वीडियो को देख लीजिए। धन्यवाद।